So good morning everyone and I welcome you all to Saurabh Pandey UPSC YouTube channel के अंदर एंड लेट्स डिस्कस आज के टॉपिक्स हैं। और जैसा मैंने आपको कहा कि कुछ सेशन हम लोग स्पीसीज से लेकर करेंगे, क्योंकि स्पीसीज से रिलेटेड काफ़ी सारे प्रश्न आपके हर साल आते हैं, थ्री फोर क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। तो आप इन चीज़ों को फॉलो करते जाएँ, क्योंकि लास्ट वीक में हमने दो तीन लेक्चर्स किए थे और आज भी इसको डिस्कस कर लेते हैं। लेट्स सी हिमाचल प्रदेश के, इससे पहले काफ़ी सारी स्पीसीज़ मैंने ऑलरेडी आप लोगों के लिए कवर कर रखी हैं, तो पहले के सेशंस आपको देखने पड़ेंगे और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गवर्नमेंट की एक पीडीएफ है जिसके बेसिस पे we are discussing. So Himachal Pradesh की बात करें तो स्नो लिपर्ड एक इंपॉर्टेंट एक स्पीसीज़ है, दैट इज़ स्नो लिपर्ड। तो स्नो लिपर्ड की बात करें, अब इसमें देखो पहली बार कब डिस्कवर किया गया था, या इसके फीचर्स कितने बड़ा होता है और ये सब इतना याद नहीं रहेगा। ये एक तो आप ये जो डायग्राम है इसको माइंड के अंदर रखें या फिर गूगल के अंदर डाल के कि स्नो लिपर्ड बेसिकली देखने में किस तरीके से लगता है, तो वो फोकस अपना आप लोग को कर लेना है। और स्नो लिपर्ड भी है तो इट मीन्स व्हाट कि ये ठंड के इलाके में पाया जाता है, थोड़ा फर सा होगा और जिससे कि ठंड से बच सके। ये जम्मू एंड कश्मीर से लेके सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, आज के समय में देखा जाए सबसे बड़ी पॉपुलेशन इसके लद्दाख के अंदर है। हैबिटेट की बात करें तो जो snow capped high altitude Himalaya लगभग तीन हज़ार से पचपन सौ जो हिमालय मतलब हाइट है फ्रॉम द सी लेवल उतना वहाँ ये पाया जाता है। Alpine forest, alpine forest coniferous forest जो है वो आपके थोड़ा ठंडे इलाके में पाए जाते हैं। एंड ऐसी जगहों पे जहाँ पे बहुत ठंड है आप पहुँच नहीं सकते, कई वीडियोस भी आपने देखे होंगे। And they also prefer in solitary, अकेले रहते हैं, झुंड में नहीं रहते हैं और काफ़ी ट्रैवल कर सकते हैं। और जनरली मरखोर, तहर और ईबे आइबेक्स है, ममॉट्स हैं, बर्ड्स हैं, इन सबको ये खाता है। और नॉक्टोरल है ये, रात के टाइम भी निकलता है इन बिहेवियर। एंड uh, कई सारी जो जैसे रॉक्स हैं, रॉक्स के नीचे जो जगह है वहाँ पे ये अपना शेल्टर लेता है। अब इसकी पॉपुलेशन भी कंटिन्यूस बेसिस में रिड्यूस हो रही है। uh, इसके पीछे कई रीजंस हैं, जैसे इसका हैबिटेट का फ्रेगमेंटेशन हो रहा है, जो रहने की जगह है वहाँ पे और भी दूसरी स्पीसीज आ रही है, हंटिंग, प्रे बेस ये भी आपके रिड्यूस हो रहा है, पोचिंग इसकी की जा रही है, स्किन के लिए और बॉडी पार्ट के लिए इसको मारा भी आपका जा रहा है। और इसके प्रोटेक्शन की बात करें तो ये अपेंडिक्स वन साइट्स के अंदर आता है। साइट्स मतलब जो कन्वेंशन है, जो ट्रेड है एंडेंजर्ड स्पीसीज़ का, उसको रोकने के लिए जो इंटरनेशनल एक कन्वेंशन है, तो अपेंडिक्स वन के अंदर है, तो अच्छा प्रोटेक्शन है इसको। Schedule one part one India Indian wild life protection के अंदर है ये। तो शेड्यूल वन की वजह से ये भी आप कह सकते हो कि it is also Given highest level protection. Conservation status इसका एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर आपका आता है। बर्ड देख लेते हैं हिमाचल में, यह है Western Tragopan. अब देखो ये बर्ड का नाम आपने शायद नहीं सुना होगा। अब इसमें ये थोड़ा डायग्राम आप देखो, ये Western Tragopan है। अब ये अगर बर्ड्स स्पेसिफिकली देखोगे तो इसमें जैसे येलो इधर साइड है, रेडिश है, चो, जो इसकी बीक या चोच है उसके इधर भी पिंकिश और, अ, जो आपका, अ, पिंकिश है और प्लस, अ, थोड़ा सा, अ, इधर साइड अगर आप देखोगे फिर सी हियर तो, अ, नीलापन भी इसके अंदर डॉट्स हैं, पंखों के ऊपर डॉट्स हैं, ब्लैकिश सा कलर है। तो ये थोड़ा सा डायग्राम याद रखोगे तो you will easily like आप इमेजिन कर सकते हो, मान लो कोई फीचर से रिलेटेड स्टेटमेंट आए, क्योंकि upsc का जो prelims है उसमें इंडियन फॉरेस्ट सर्विस का भी साथ में ही होता है। और ये एक बड़ी, बड़ा, बड़ा कारण है कि स्पीसीज रिलेटेड भी कई प्रश्न आपको देखने को मिलते हैं। तो जनरली जो मेल है वो डार्क होता है, ग्रे होता है, ब्लैक होता है और कई न्यूमरस इसके वाइट स्पॉट भी होते हैं। Each spot border with black and deep crimson patches on the side and back on the neck. जो मतलब डायग्राम आप देखोगे ना तो उसमें ईजिली, uh, you can understand. तो और इसमें मेल और फीमेल थोड़ा सा डिफर करते हैं। Female have pale brownish grey upper part finally और spotted with black and most feathers, uh, feathers मतलब है ना। तो, uh, इसके बाद इसका डिस्ट्रीब्यूशन if you see तो जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। अब देखो जब ये पीडीएफ गवर्नमेंट ने प्रिपेयर किया था, क्योंकि सरकारी पीडीएफ है जिस पर हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं, तो ये पीडीएफ शायद जब गवर्नमेंट ने प्रिपेयर किया होगा तब, आ, तब ये जम्मू कश्मीर लद्दाख अलग नहीं हुए थे, लेकिन अब तो हैं तो ये लद्दाख रीजन में भी पाया जाता होगा। हैबिटेट की बात करें तो मेनली टेम्परेट, अ, जो, अ, सब अल्पाइन फॉरेस्ट है, ठंडे इलाके में ऐसे फॉरेस्ट पाया जाता है, ब्रॉड लीव्ड फॉरेस्ट हैं जिनकी पत्तियां थोड़ी चौड़ी, अ, होती हैं, तो अपर टेम्परेट जो फॉरेस्ट है वहाँ भी ये आपका पाया जाता है। और, और ज़्यादातर ये आर्बोरियल है, प्लांट्स, अ, मतलब पेड़ों में ही आपका रहते हैं। और, अ, मतलब ये आप कह सकते हैं tragopan is basically it's arboreal and grounds में जो चीज़ें हैं वहाँ पे ये फीड करते हैं, जैसे लीव्स हैं, सीड्स हैं, इनको ये आपका, अ, आपका कंज्यूम करते हैं। So, so the male during display show the throat inflated, uh, that appears purple with pink margin. तो ये, ये इतना ज़्यादा डिस्क्रिप्शन किसी बर्ड का दे रखा हो तो it is a Western Tragopan. तो ये डायग्राम के माध्यम से आप थोड़ा सा ध्यान में रखें। एंड ये भी याद रखना है कि ये सॉन्ग, ये एक song loud two notes ringing wow we, ये एक निकालती है। और जैसे आप देखो 23 के prelims में भी एक, अ, साउंड की बात इन्होंने की थी, प्रश्न आया था, तो ये वाउ we करके ये साउंड ये लोग निकालते हैं। इस बर्ड की एक स्पेसी-, स्पेशलाइजेशन आप कह सकते हैं। And they build their nest in low tree hollow. Threat की बात करें, they are sensitive to anthropogenic disturbances, जो ह्यूमन रिलेटेड डिस्टर्बेंस है उसके प्रति सेंसिटिव हैं, they are sensitive to anthropogenic factors. उसके बाद जो Western Tragopan है ये रेयरेस्ट है ऑफ ऑल लिविंग पीजेंट, मतलब जो बर्ड की कैटेगरी है तो रेयरेस्ट इसे कंसिडर आपका किया जाता है। इसकी पॉपुलेशन 5000 से भी कम है। कम है। साइट्स के अंदर देखा जाए तो it has listed this species in appendix one, appendix 1 में रखा गया है।
और schedule one Indian wild life protection act के अंदर है, तो हाईएस्ट लेवल का इसको कंजर्वेशन दिया है। कंजर्वेशन जो स्टेटस है वनरेबल कैटेगरी के अंदर है। जम्मू एंड कश्मीर की बात कर लेते हैं। जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख, इसमें दोनों ही इंक्लूडेड हैं। तो एक तो कश्मीर स्टैग आपको याद रखना है। तो कश्मीर स्टैग ये कुछ इस तरीके की है, इसके ऐसे सींग है जैसे बारह सिंगा की तरह, इस टाइप की इसके बड़े बड़े सींग भी है। लार्ज डियर है, टेल इसके छोटा होता है, टेल आप देखोगे ये भी आपका छो, छोटा है। Length of head and body ये वेरी आपका करता है, बॉडी और इसका जो लेंथ है वो वेरी भी करता है। समर में it turns to fade to white on lips, chin and under part, मतलब जो अंदरूनी हिस्सा है ये थोड़ा सा वी कैन से फेड हो जाते हैं, वाइटिश से हो जाते हैं। uh, ये है क्योंकि वाइटिश से होने से जो गर्मी है वो इसको ज़्यादा अब्जॉर्ब नहीं करेंगे। तो ये ऐसे कुछ पॉइंट्स आपको ध्यान में रखना है। डिस्ट्रीब्यूशन है तो ये Jammu and Kashmir, Ladakh region, northern Chamba district of Himachal Pradesh and Kashmir का जो रीजन है, दचिगम जो नेशनल पार्क है near Sri Lanka, Jammu and Kashmir region में, वहाँ पे काफ़ी आपकी ये पाई जाती है। Habitat, hangul is a very shy, बहुत ही शाय है, एंड स्लाइटेस्ट अलार्म्स, मतलब थोड़े से में ही ये भागना स्टार्ट कर देती है। ये ये भी आपको ध्यान में रखना है कि they are found in small herds, पाँच पंद्रह के ग्रुप में ये पाए जाते हैं। तो ये भी एक फैक्ट पता होना चाहिए कि जो भी जीव है ये सॉलिटरी अकेला रहना पसंद करता है या फिर ये झुंड में रहना पसंद करता है। प्रोटेक्शन की बात करें सो they are predators, कौन इसे मारते हैं, जो कि ब्लैक बियर है, ब्राउन बियर है, स्नो लिपर्ड है, उनके लिए फूड है एक प्रकार से। और फिर इस अभी जो भी competition, species inter specific competition है, ट्रेड है, हंटिंग है, इससे भी इसके जो नंबर है वो आपके कंटिन्यूसली रिड्यूस हो रहे हैं। हंगुल भी बोलते हैं, जैसा कश्मीर जो ये है इसको हंगुल शब्द भी इसके लिए इस्तेमाल करते हैं। तो Indian wild life protection act के शेड्यूल वन के अंदर आईयूसीएन की अगर बात करें तो लीस्ट कंसर्न के उस कैटेगरी में आता है और साइट्स के अपेंडिक्स वन के अंदर रखते हैं। ब्लैक नेकेड क्रेन देख लेते हैं, तो ब्लैक नेकेड क्रेन ये भी है, ये भी जम्मू एंड कश्मीर रीजन में। देखो इसका थोड़ा सा फीचर देखो, इसके टांग बड़ी बड़ी होती हैं, फिर ये वाइटिश होता है, इसके पंख ब्लैकिश होते हैं और वाइट दोनों का कॉम्बिनेशन है। इसकी जो चोच है ये भी ब्लैक सी, पूरा चारों तरफ उसके ब्लैक कलर आपका प्रेजेंट रहता है। सो इसे हम ब्लैक नेकेड बोलते हैं, ब्लैक नेक्ड, नेकेड नहीं नेक्ड क्रेन भी बोलता है। So it is more और less size of a goose and mainly ये लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश का जो रीजन है वहाँ पे आपका पाया जाता है, हाई एल्टीट्यूड रीजन में पाया जाता है। Prefer open paddy field, swampy land during winters. और डायर्नल है, हाँ, एक्टिविटी है इनकी, स्मॉल पेयर्स और इन स्मॉल पार्टी में दो के ग्रुप में कुछ इंडिविजुअल साथ में रहता है। ये भी सॉलिटरी आपका नहीं रहता। घास, सीरियल क्रॉप्स, इंसेक्ट्स, इन सबको इसका खाना इन इसका रहता है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये शेड्यूल वन के अंदर है। ज़्यादातर आप जो भी हमने डिस्कस किया वो शेड्यूल वन के अंदर ही है, क्योंकि ये जितने भी जीव हैं इसको हम We are discussing under we can say कि ये उस स्टेट के एनिमल, स्टेट एनिमल्स और बर्ड्स हैं, इसलिए पता होना चाहिए। शेड्यूल वन के अंदर है, फिर उसके बाद वनरेबल कैटेगरी के अंदर ये है, और अपेंडिक्स वन जो है साइट्स के उस वहाँ पे ये पाए जा मतलब कंसिडर किए जाते हैं। झारखंड में बात करें, झारखंड में एलिफेंट है, इंडियन एलिफेंट है। अब देखो इस पर भी अगर आप प्रश्न देखोगे, आई थिंक, अ, बीस इक्कीस के अंदर या, अ, सत्रह अठारह किसी में प्रश्न आया था ये प्रश्न, इंडियन एलिफेंट की अगर बात करें। अब एलिफेंट के बारे में आपको जानना है, जैसे इसका जो कोट है ग्रेइश कलर है, मैसिव बिल्ट है इसका होता है, और मेल जनरली पेयर ऑफ और टस्क जो इसके होते हैं, टस्क जो क्या बोलते हैं, वाइट कलर के दांत जो इसके निकले होते हैं, हाथी के दांत जिसे बोलते हैं, double dome forehead, rounded back, ये एलिफेंट को देख के आप इजीली समझ सकते हो। एलिफेंट जो है ये, अ, अगर देखा जाए तो जनरली प्लेन एरियाज़ में ही, अ, पा-, पाए जाते हैं, और हायर एल्टीट्यूड लगभग तीन हज़ार छः सौ साठ मीटर सी लेवल से वहाँ पे आपके पाए जाते हैं। ये उत्तरांचल, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, कर्नाटका, गोवा, केरला, तमिलनाडु, बिहार और नॉर्थ ईस्टर्न में पाए जाते हैं। हैबिटेट है ये, अ, शेडी इन्वायरमेंट है with easy access to water resource, grassland, ऐसी जगह पे पाए जाते हैं। और वैरायटी ऑफ फॉरेस्ट जहाँ पे हो वहाँ पे, जैसे एवरग्रीन से लेके सोला फॉरेस्ट, सोला फॉरेस्ट जो साउथ में पाया जाता है वहाँ पे डेसिडियस फॉरेस्ट हो, इन सब जगह पे है। फिर टी, कॉफ़ी, कार्डमम प्लांटेशन जहाँ होते हैं वहाँ भी ये आपके पाए, अ, जाते हैं, हैं पेड़ की पत्तियाँ, घास और ये सब भी ये कंज्यूम कर लेते हैं। लगभग दो सौ सत्तर किलो वेजिटेशन एक दिन के अंदर ये कंज्यूम आपका करते हैं। लाइफ स्पैन वाइल्ड में देखा जाए तो साठ से सत्तर साल तक ये जीते हैं। मेच्योर जो मेल है, है वो लिव सिंगली और स्मॉल ग्रुप, अ, जो मेच्योर मेल है, और फीडिंग और mating, males are associated with female, feeding और मेटिंग के टाइम ही फीमेल से एसोसिएटेड रहते हैं। ये बीस से तीस के ग्रुप में आपका मूव कर, आपका जो है मूव, अ, करते हैं। Strong maternal bonds are observed in, uh, in elephant, मतलब जो मदर एलिफेंट है उससे काफ़ी कनेक्शन रहता है। अब हमारे द्वारा कई सारी एक्टिविटीज़ उससे इनका जो हैबिटेट है वो डिस्ट्रॉय हो रहा है। हैबिटेट का fragmentation, hunting, rail accident, pollution, ये सब रीजंस हैं जिससे इसकी पॉपुलेशन कम हो रही है। एलिफेंट प्रोटेक्टेड है Indian life, Indian wild life protection act nineteen seventy two के शेड्यूल वन के अंदर ही है। कंजर्वेशन स्टेटस इसका एंडेंजर्ड है और अपेंडिक्स वन है साइट्स के अंदर। ये फैक्ट्स आपको बहुत याद रखना है। फिर स्टेट बर्ड झारखंड की Koel है। Koel अगर आप देखोगे, दिस इज Koel, तो इसकी आंखें रेड सी होती हैं, जो चोच है वाइटिश सी होती है, और इसके पंख ब्लैक से होते हैं, और इस टाइप फर टाइप चारों तरफ आपका होता है। तो ये फैक्ट आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना, और पेड़ों में, में ज़्यादातर ये आपका, अ, रहती है। तो हाउस क्रो या है, इसका, अ, जो लेंथ है फोर्टी थ्री सेंटीमीटर तक होती है, और male has glistening metallic black all over with yellowish green bill. तो ये देखो, ये थोड़ा सा येलोविश सी भी होती है, आइज क्रिम्सन कलर की होती है। तो ये, तो मतलब यहाँ पे मेल और फीमेल थोड़ा सा वेरी, अ, आपका करते हैं और ये थ्रू आउट इंडिया पाई आपकी जाती है। Slightly wooded, lightly wooded country, mango orchard, groves of trees, और मतलब जो ये जो फल होते हैं, फल वाले जो फल होते हैं उन पेड़ों में रहती है क्योंकि उनको कंज्यूम भी करती हैं। एंड ये सॉलिटरी अकेले रहती है, मेनली बग्स, कीड़े और snail eggs of small birds, उन पर ही ये अपना जीवन, मतलब इसके लिए खाना यही है। थ्रेट की बात करें तो ये बेसिकली इसे भी शेड्यूल फोर है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर रखा गया, schedule four wild life protection act है उसके अंदर इसको आपका रखा गया, ठीक है। तो ये कुछ स्पीसीज़ आप लिखते जाओ और वीक में, मतलब पूरे वीक में अगर मैं दो लेक्चर्स भी लेता हूँ तो ये सारी स्पीसीज़ आपकी कवर हो जाएंगी और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं बता रहा हूँ कि थ्री टू फोर जो क्वेश्चंस हैं वो आपके लिए। अगेन अगर आप सिविल सर्विस एग्जाम की मतलब इस साल आप दे रहे हैं तो इस कोर्स का हिस्सा जरूर से बने, detailed course on current affairs, जिसमें दो साल का कंप्लीट कवरेज आपका होगा। ये सारे सब्जेक्ट स्पेसिफिक कोर्सेस हैं, ये सब कुछ आपके कवर होंगे इस कोर्स के अंदर, जिसमें polity, economy, geography, environment science, international relation से रिलेटेड हर एक आयाम आपका जो कंटेम्प्रेरी इश्यूज के रिलेटेड है कवर किया जाएगा। वन थाउजेंड प्लस क्वेश्चंस भी मैं आपको इसमें प्रैक्टिस करने को दूंगा। तो अभी थर्टी परसेंट ऑफ है आज भी, तो आप इसका हिस्सा बन सकते हैं। और, अ, दस फरवरी, अ, से आपका है, टेंथ फैब से जो क्लासेस हैं, अ, वो आपकी शुरू हो जाएंगी। टेंथ फैब से क्लासेस शुरू हो जाएंगी। आप Saurabh Pandey U P S C dot com website visit कर सकते हैं, Saurabh Pandey C S E app download कर सकते हैं और अपना ज्वाइन कर सकते हैं। सी सैट की क्लासेस भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, वो भी आपका स्टार्ट हो चुका है। तो ये सब कुछ है और क्लासेस आपकी चलती जाएंगी। हिंदू का सेशन इसके बाद होगा। the hindu के सेशन को देखो मिस नहीं करना है, आप लोग कंटिन्यूस बेसिस में सेशन को देखते रहें को, और कोई भी अगर इशू है, प्रॉब्लम है तो आप मुझे ज़रूर से बताएं। Thank you everyone, thank you.